हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ डोसा बनाने की रेसिपी, जिसे हम बनाएँगे Cast Iron के तवे पे। आमतौर पर क्या होता है कि जब भी कई लोग घर पे डोसा बनाते हैं तो वो जब शुरू शुरू में तवे के साथ चिपक जाता है और वो इजीली नहीं निकलता है और एक परफेक्ट डोसा नहीं बन पाता है। लेकिन इस वीडियो में आपके साथ मैं सारे टिप्स एंड ट्रिक्स शेयर करूँगी। और यहाँ पे जो मैं डोसा तवा ले रही हूँ वो मैंने मंगवाया है COOK BEAT कंपनी से और ये एक परफेक्ट Cast Iron तवा है। और सबसे पहले हम क्या करेंगे कि हम इसे वॉश कर लेंगे अच्छे से। यहाँ पे हमें नॉर्मली इसे जो लिक्विड सोप होता है उसके साथ इसे हमें वॉश करना है। बिल्कुल थोड़ा सा हमें जो सोप है वो लेना है और इसको जो माइल्ड स्क्रब करना है, हमें इसे बहुत ज़्यादा नहीं रगड़ना है। हल्के हाथों से हम इसे अच्छे से पहले सोप के साथ इसे लगा लेंगे अच्छे से और फिर हम इसे पानी के साथ धोएँगे। मैं आपको भी सुजेस्ट करूँगी कि आप भी अपने घर में Cast Iron ही यूज़ करें, क्योंकि इसमें किसी तरह की कोई कोटिंग नहीं होती है और ये 100% केमिकल फ्री होता है और इसके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मैंने इसको अच्छे से सोप लगा दिया है और अब हम इसे नॉर्मल रनिंग वाटर के साथ अच्छे से धो लेंगे। बिल्कुल भी इसमें जो साबुन है वो नहीं रहना चाहिए। यहाँ पे मैंने इसे सभी साइड से अच्छे से धो लिया है। और अब हम जो क्या करेंगे, इसका जो पानी है वो सुखा लेंगे। आमतौर पर लोग क्या गलती करते हैं कि इस पे ऐसे ही ये जो डोसा बैटर है वो डाल देते हैं और डोसा बनाना शुरू कर देते हैं। लेकिन इससे क्या होता है कि इसकी अभी हमने सीजनिंग नहीं की है, तो इससे क्या होगा कि ये जो डोसा है वो तवे के साथ चिपक जाएगा और अच्छे से नहीं निकलेगा। जैसा कि आप इस वीडियो में भी देख रहे हैं कि ये जो डोसा है ये इजीली नहीं निकल रहा है और ये बहुत ही बुरी तरह से तवे के साथ चिपक गया है। लेकिन हमें ऐसी गलती नहीं करनी है। हमें सबसे पहले क्या करना है कि जब भी हम नया जो डोसा तवा या नॉर्मल तवा कोई भी बाज़ार से लाएँगे, सबसे पहले हमें उसकी सीजनिंग करनी होती है, फिर उसे यूज़ में लाना होता है। और यहाँ पे मैं आपको बताऊँगी कि हमें इसकी सीजनिंग कैसे करनी है। सबसे पहले मैंने जो तवे को अच्छे से धो लिया है और उसका जो मैंने पानी है वो सुखा लिया है। और अब आप देख रहे हैं कि ये जो तवा है ये अच्छे से सूख चुका है और अब हम इसे एक साफ़ कपड़े के साथ पहले अच्छे से साफ़ कर लेंगे। आपको इसको नैपकिन के साथ नहीं साफ़ करना है, नहीं तो जो नैपकिन के रुए हैं वो इसके साथ चिपक जाएँगे। तो इसको हमें एक कॉटन के कपड़े के साथ साफ़ करना है और उसके बाद हम इसकी सीजनिंग करेंगे। यहाँ पे मैंने पानी लिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ एक से दो चम्मच ऑयल और इसे हम मिक्स करके अच्छे से कपड़े के साथ इसे हम फैलाएँगे इस तवे के ऊपर। यहाँ पे जो फ्लेम है वो मीडियम ही रखें, नहीं तो आपका हाथ जल सकता है। और इसको हम अच्छे से फैला देंगे तवे के ऊपर और इसके बाद हम इसकी एक यहाँ पे मैंने प्याज लिया है, उसको मैंने हाफ़ काट लिया है और उसको हम अच्छे से रब कर देंगे इस तवे के ऊपर। इससे क्या होगा कि इसकी एक कोटिंग हो जाएगी इस तवे के ऊपर और जो आप डोसा बनाएँगे वो बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मैंने ऑयल लगा के डोसा बैटर इसके ऊपर डाल दिया है और इसको अच्छे से फैला दिया है और उसे हम एक से डेढ़ मिनट पकने देंगे और उसके बाद हम इसे पलटेंगे। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये जो डोसा है ये बिल्कुल भी तवे के साथ नहीं चिपक रहा है, ये सेम तवा है, लेकिन जो पहले हमने डोसा बनाया था वो कैसे इसके साथ चिपक गया था। और ये जो डोसा है सीजनिंग करने के बाद हमने इस पर ये जो डोसा बैटर डाला है और ये बिल्कुल भी इसके साथ चिपक नहीं रहा है और ये एक बहुत ही बढ़िया और परफेक्ट डोसा हमारा बनके तैयार है। और इसी तरह जो सेम प्रोसेस है हम रिपीट करते रहेंगे और ये जो डोसा है वो बनाते रहेंगे। दोबारा से मैंने इस पर ऑयल लगाया है और ये जो डोसा बैटर फैला दिया है और ये भी जो डोसा है ये भी आसानी से निकल जाएगा। या जैसे कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं कि कितनी आसानी से ये डोसा निकल गया है। और अब मैं बताऊंगी कि यूज़ करने के बाद हमें इसे कैसे स्टोर करके रखना चाहिए। यहाँ पे मैंने तवे को अच्छे से धो लिया है और इसका जो पानी है सबसे पहले वो सुखा लेंगे और इसको एक कपड़े के साथ अच्छे से साफ़ कर लेंगे। और साफ़ करने के बाद हम इस पे जो मस्टर्ड ऑयल है वो लगाएंगे। ये सबसे बेस्ट तरीका है इसको स्टोर करके रखने का। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि मैं हल्का हल्का ऑयल इस तवे के ऊपर लगा रही हूँ, इसके हैंडल पे भी मैं ऑयल लगा रही हूँ, सभी जगह हम इसको ऑयल लगा देंगे और उसके बाद हम इसे साफ़ करेंगे एक कॉटन के क्लोथ के साथ। जहाँ जहाँ भी हमने इसे ऑयल लगाया है उसे हम एक सूती कपड़े के साथ साफ़ कर देंगे और इसे स्टोर करके रख देंगे। तो आप भी ये ट्रिक्स फॉलो करके एक बढ़िया डोसा घर पे बना सकते हैं। तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.